हेलो फ्रेंज, वेलकम टू कुकीट रिपीट, मैं रितु गुपता आज आप सभी के लेकर आईँ बिल्कुल एक नई तरीके के नमक पारे जो सभी को पसंद आते हैं, बच्चों को तो ऐसे डिजाइन बहुत पसंद आते हैं, जो अलग-अलग तरीके से बने हो, उन्हें जो मेरी आज की रेस्पी पसंद आती है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फैमली और फ्रेंज के साथ शेयर करें, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, तो जलिए बनाते हैं ये खस्ता नमक पारे की रेसिपी, तो इसे बनाने के लि हाफ टी स्पून नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, अब हम मोयन के लिए इसमें डाल रहे हैं दो बड़े चमच ओयल, तो मोयन इसमें बहुत जरूरी है, मोयन से ही ये खस्ता बनते हैं, तो आप देखें मैंने कितना बड़ा चमच लिया ह ताकि इसका जो टेक्शर है वो आपको ब्रेड क्रम्स जैसा लगेगा, और जब आप इसे हाथ में लेंगे, मुठी में बंद करके देखेंगे, तो ये मुठी में एकदम बंद हो जाएगा, उस तरीके का हमें मोयन चाहिए, अगर मोयन परफेक्ट नहीं होगा, तो आपके और आटे को मलते हुए अच्छे तरह से स्मूद कर लेंगे, तो इसे अब हम ढगकर दस मिनट के लिए रग देंगे, ताकि पूरी अच्छे तरह से सैट हो जाए, और हमारे नमक पारे अच्छे तरह से बनें, तो दस मिनट हो गए हैं, उसके बाद मैं इसे चेक कर लेती हूँ, और एक बार हम फिर से इसे मसल कर स्मूद कर लें, बिल्कुल चिकना कर लेना है हमें आटे को, ताकि जब हम इसके नमक पारे बनाएं, तो इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहाएं, तो अब हम इसकी लोया दोड़ेंगे, लोया जो ह हम एक लोई ले ले लेंगे, और पाकी आटे को हम ढख कर रहतेंगे, ताकि सूख ही ना, और हम किचन की जो टॉप है, उसी पर हम इसको बेलेंगे, क्योंकि हमें थोड़ा बड़ा और बहुत पतला बेलना हैं, और बेलने से पहले, अगर ये आटा चिप अगड़ा है, तो हल्का सा सूखा अटा मैदा आप ड़स्ट कर सकते हैं, और इसी पतला बेलना हैं, कि जो आप जिस फ्रोर पर बेल रहे हैं, किचिन टॉप पर बेल रहे हैं, तो उस पर बल्कुल दिखना जाएए वो, आप देख सकते हैं कितना पतला मैंने आपर इसको बेला है, चपाती से मी पतला है अब हम इसी पर भी हलका सा सूखा अर्टा डरस्ट करलेंगे ताकि जो हम लेर्स टालेंगे तो वह बिल्कुल भी आपस में चिप केंगी नहीं और हम एक बार ऐसे फिर से बेन लेंगे जिसी कि ये और भी पतला हो जाएगा और इसे पलट लेंगे इधर हम अलका सा सूखा आटा लगा लेंगे और उसके पाद अच्छे तरह से आटे को फैला लेंगे और एक बार फिर से इसको बेल लेंगे ताकि यह बहुत पतला बन जाए जितना पतला बना सकते हैं आप उतना पतला इसको बेलें उसी से इसमें बहुत खस्ता नमक पारे बनेंगे तो दोनों तरफ से हमने आटा लगा लिया है और पेल लिया है अब हम इसकी cutting कर लेते हैं और दोनों sides हम इसकी निकाल लेंगे और इसे बिल्कुल equal कर लेंगे इसके बाद हम आदा आदा इंच की दूरी पर इसमें कुछ strips काटेंगे आप strips को पकड़ने अगर थोड़ा बहुत भी चाकू के साथ आ रहे हैं तो आप इसे पकड़ने थोड़ा थोड़ा उससे ये बिल्कुल सही कर जाएंगे एक एक strips को पकड़कर आप इसे कट कर लेंगे अधा अधा इंच की दूरी पर इसी तरह से पूरी चपाती पर आप कट लगा लेंगे जितनी पतली से पतला आपका ये आटा बिला होगा ना उतनी ही अच्छी आपके नमक पारे तयार होगे तो अब ये बनाने के लिए नमक पारे हमने यहाँ पर कुछ टूथपीक लिया है टूथपीक अधर सभी के घर में मिल जाती है बहुत ही इजी ली अब हम एक एक strips को उठाएंगे और हलका सबसे स्ट्रेच कर लेंगे ताकि जिससे और बतला हो जाए अगर ये चिपक रहाए तो हो आप इस पर थोड़ा सा सूखा मैंदा लगा सकते हैं अगर नहीं चिपक रहा है बिल्कुल भी तो आप सूखा मैंदा ना लगाएं लेकिन यह थोड़ा सा मेरे को चिप चिपा लग रहा है तो इसलिए मैंने हलका सा इसमें सूखा मैदा डस्ट कर लिया है अब इस तरह से टूथपिक को जैसे हम धागे और सूई पिरोट हैं इस तरह से उसे आधा आधा हिंच की दूरी पर स्ट्रिप्स को इस तरह से कर लें तूथपिक के अंदर देखे इस तरह से और साइड में जो छोटी सी टूथपिक दोनों तरफ हम छोड़ देंगे हम एक और स्ट्रिप्स ले रहे हैं क्योंकि इसमें आधा डूथपिक की हमारा कवर हुआ है हलका सा इसको स्ट्रिप्स को स्ट्रैच कर लें जिससे की और भी पतला हो जाए देखे मैं बहुत आराम से दिखा रही हूं ताकि बहुत इजिली कर सके तो अब जो हमारी स्ट्रिप्स है वो भर गई है इस तरह से जो बच्ची भी है मुसे कट कर देंगे और इस तरह से दौनों तरफ से हम थोड़ी-थोड़ी सी टूथपिक को छोड़ द जब आप बाहर निकालेंगे तो बहुत ही खस्ता बनेंगे और एक-एक लेयर आप अलग कर सकते हैं और बच्चों को तो यह बहुत पसंद आते हैं देखे इस तरह से और टूपिक को दौनों किनारे आप थोड़ा-थोड़ा सा अधा-धा इंच के किनारे आप छोड़ देंगे ताकि इने पकड़ने में भी इसी रहे और यह तेल में डालने पर फूले भी नहीं तो इस तरह से मैंने सभी स्ट्रिप्स तयार कर ली हैं चुल एक अलग डिजाइन है और बहुत सुंदा लगती है बनाने के बाद भी तो मैंने यहां पर सभी नमख पारे पूरी स्ट्रिपस तैयार कर ली है अब मैंने ओली भी गरम करने के लिए रख दिया है और मैंने मीडियम हीट पर गरम किया है और उसके बाद का फ्लिम लो करना है और हम अपनी सारी स्ट्रिप्स ओयल में छोड़ देंगे और गैस का फ्लेम इस समय पर थोड़ा लो रखेंगे क्योंकि स्ट्रिप्स धीरे धीरे सीखते हुए ही उपर की तरफ आईगे तो यह बिल्कुल पर्फेक्ट ओयल होगा आप देख सकते हैं जैसे जैसे स्ट् और एक पर में बहुत ज़्यादा स्ट्रिप्स नहीं भरेंगे क्योंकि स्ट्रिप्स धीरे धीरे फूलती हैं यह जद्दी भी स्ट्रिक्स हमने डाली है और जब हलका सा सीख जाएंगी उपर की तरफ आ जाएंगी तब हम इने पलट लेगे और इने सीखने में थोड़ा ट और आप देख सकते हैं पूरी स्ट्रिक पे अंदर कितने अच्छी तरह से बिल्कुल खुले भी नहीं है और बहुत ही अच्छा डिजाइन इसके अंदर आया है तो लोग फ्लेम पर हम इसे सीखेंगे समय और बीच बीच में कैसका फ्लेम मीडियम लोग मीडियम लोग करते आप में इस तरह जाली पर निकाल लें तो आप देख सकते कितना अच्छा डिजाइन आ रहा है देखते ही खाने का मन कर रहा है इनको और यह सभी को पसंद आते हैं बच्चों को तो देखते ही इतना मन करता है इने खाने का तो इस तरह से मैंने सभी नमक बारे तैयार कर ल तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर और कमेंट जरूर करें तो मैं यहाँ पर एक स्ट्रिप आपको दिखा देती हूँ, देखें टूट्पिक बहुत आसानी से निकल गई है और आप इस तरह से एक एक लेयर अलग कर सकते हैं, देखें कितनी अच्छे तरह से सिखा हुआ है अंदर तक तो इसी तरह से तयार करें तो बहुत अच्छा बनेगा और कितना खस्ता है ये देखे बहुती खस्ता बने हैं तो चलिए इस त्योहार पर आप इने तयार कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियोस को लाइक करें, शेयर और कमेंट जरूर करें बैल आइगन को भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की डूर्टिफिकेशन टाइम टू टाइम आपके पास पहुंच जाए फिर मिलेंगे इस तरह की नई और इजी रेसिपी के साथ